आज मैं जिस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ, उस ड्रामा ने बहुत लोगों के दिलों पर राज किया है और इस ड्रामा का नाम है hidden love. ये एक रोमांस कॉमेडी ड्रामा है। अगर इस ड्रामा की रेटिंग की बात करें तो 8.9 आउट ऑफ 10 है और टोटल एपिसोड 25 है। इस ड्रामा के नाम से ही पता चलता है कि इसमें प्यार छुपा है जो किसी को दिखाई नहीं देता। अगर आपने ये ड्रामा नहीं देखा है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप ये ड्रामा देखें। आप जब ये ड्रामा देखोगे ना तो आपको लगेगा क्या स्टोरी है। इस ड्रामा की लव स्टोरी इतनी माइंड ब्लोइंग और पीसफुली है कि ये ड्रामा किसी के भी दिल को आराम से छू सकता है। तो फिर चलिए इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी शुरू होती है हमारी फीमेल लीड सेंगजी से। बहुत ही प्यारी और शांत स्वभाव की लड़की होती है और वो बहुत सुंदर भी रहती है। उसे ड्राइंग करना बहुत ही पसंद रहता है और वो इसी ड्राइंग की वजह से हमेशा क्लास में ध्यान नहीं देती। वो पढ़ने में तो बहुत तेज होती है, लेकिन जब भी वो क्लास में होती है तो उसका ध्यान टीचर पर नहीं बल्कि किसी और ही काम में लगा होता है और वो इसी वजह से हमेशा टीचर से डांट खाती रहती है। टीचर हमेशा उसकी ऐसी हरकत की वजह से उसे क्लास में खड़ा कर देते हैं और उसे सवाल पूछने लगते हैं, पर सेंग जी उल्टा टीचर से ही सवाल पूछने लगती है कि वो क्या पढ़ा रहे थे। तो टीचर को सेंग जी की इसी हरकत से हमेशा गुस्सा आ जाता है और वो हमेशा सेंग जी को डांट लगाते हैं और उसके पेरेंट्स को बुलवाकर उसकी शिकायत भी करते हैं। आगे सेंग जी का फिर से पढ़ाई में ध्यान नहीं होता, जिस वजह से वो टीचर से डांट खाती है और टीचर उसे वार्निंग भी देते हैं कि कल तुम अपने पेरेंट्स के साथ आना, मुझे उनसे तुम्हारे बारे में कुछ बात करनी है। तो बेचारी सेंगजी परेशान हो जाती है क्योंकि कुछ दिन पहले ही उस, उसकी मॉम स्कूल में आकर उसकी शिकायतें सुन चुकी है। अगर दोबारा उसकी मॉम स्कूल में आई तो उसकी मॉम तो उसकी वाट ही लगा देगी। तो सेंगजी अपने भाई सेंगयान को मैसेज करती है और उसे घर आने को कहती है, पर सेंगयान आने से मना कर देता है। तो बेचारी सेंगजी बहुत ही मायूस होती है और मायूस होकर घर आती है और सेंगजी अपनी मॉम को अपने स्कूल के बारे में बता ही रही होती है कि तभी उसकी मॉम बताती है कि उसका भाई घर आया है। तो सेंगजी जैसे ये सुनती है उसकी खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहता और वो अपने भाई के रूम में चली जाती है कि तभी वहाँ पर उसकी मुलाकात इस ड्रामा के मेन लीड दुआन से हो जाती है। तो सेंगजी जैसे ही दुआन को देखती है तो वो उसकी खूबसूरती में इस तरह खो जाती है कि उसे लगता है कि उसके भाई ने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है, इसलिए वो इतना सुंदर दिख रहा है। लेकिन बाद में जब उसका भाई आता है और उसे बताता है कि ये उसका दोस्त है और मेरा रूममेट भी, वैसे तुम बताओ तुम मुझे घर जल्दी आने को क्यों कह रही थी, क्या तुमने कोई कांड किया है? तो सेंग जी अपने भाई के सामने क्यूट सा फेस बनाने लगती है। तो उसका भाई समझ जाता है कि उसकी बहन ने कोई ना कोई कांड जरूर किया है और उसकी बहन उसे किसी ना किसी झमेले में जरूर फंसाएगी। तो सेंग यान उसकी पूरी बात सुनने से पहले ही उसे मना कर देता है। तो सेंग जी को भी गुस्सा आ जाता है और वो उसके सामने जोर जोर से रोने लगती है और उसकी शिकायत अपनी मॉम से कर देती है। तो उसकी मॉम आकर अपने बेटे की क्लास लगाती है। तो दुआन ये सब देखकर तो हैरान ही रहता है, पर उसे मजा भी आता है। आगे सेंग जी दुआन से हेल्प मांगती है और कहती है क्या आप मेरे स्कूल मेरे भाई बनकर चलोगे? तो दुआन कहता है तुम मुझे अपने झमेले में क्यों फंसा रही हो, मुझे पता है तुम्हारे मार्क्स अच्छे नहीं आए होंगे, इसलिए तुम्हारे टीचर्स तुम्हारे पेरेंट्स को बुला रहे हैं ना, ताकि तुम्हारी वाट लगा सके, मैं इस बारे में सोचूंगा। तो सेंग जी कहती ऐसी कोई बात नहीं है, मैं पढ़ाई में बहुत ही अच्छी हूँ, यहाँ पर कोई और बात है। तो दुआन कहता है वो क्या बात है मुझे बताओ। तो सेंग जी कहती है आप मेरे स्कूल जाओगे तो टीचर आपको पूरी बात बता ही देगी ना, तो आप मेरे साथ स्कूल चलोगे ना? तो दुआन उससे उसकी सारी डिटेल्स पूछ लेता है कि वो किस क्लास में पढ़ती है। तो सेंगजी उसे पूरी डिटेल्स बता देती है कि तभी वहाँ पर उसका भाई आ जाता है और कहता है ये चौदह साल की है और आठ क्लास में पढ़ती है, पर बेचारी की तो हाइट ही नहीं बढ़ती और बेचारी इसी बात से बहुत ही परेशान है। और सेंगयान अपनी बहन को टीज करके वहाँ से चला जाता है। तो सेंगजी दुआन से पूछती है आप मेरे स्कूल आओगे ना? तो दुआन कोई जवाब नहीं देता और स्माइल करके वहाँ से चला जाता है। तो बेचारी सेंगजी बहुत ही परेशान रहती है कि वो उसके स्कूल आएगा कि नहीं आएगा। अगले दिन सेंगजी मायूस होकर स्कूल जाती है और अपने सारे क्लास को अटेंड कर और बेचारी टेंशन में रहती है कि दुआन आएगा भी या नहीं। कि तभी उसके टीचर उसे अपने कैबिन में बुलाते हैं। तो बेचारी सेंगजी डरी डरी हुई जा रही होती है कि तभी वहाँ पर दुआन आ जाता है। तो सेंगजी कहती है आप इतना लेट क्यों आए? तो दुआन कहता है मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी छुट्टी कब होती है। आगे दुआन सेंगजी का भाई बनकर टीचर से मिलता है। तो टीचर दुआन को बताता है कि सेंगजी पढ़ाई में अच्छी है, लेकिन ये कभी भी क्लास में ध्यान नहीं देती, जब भी इसे कोई सवाल पूछो उल्टा मुझसे ही सवाल पूछने लगती है, इसमें मैनर्स की बहुत कमी है। पिछली बार जब इसकी मॉम आई थी तब मैंने उन्हें भी ये बात बताई थी। मुझे भी इसे बार बार टोकना अच्छा नहीं लगता, लेकिन अगर इसका इसी तरह का बिहेव रहा तो आगे चलकर ये क्या करेगी। तो दुआन टीचर के सामने सेंगजी की क्लास लगाता है और इस बात को रफा दफा करके सेंगजी को इस प्रॉब्लम से बाहर निकाल लेता है और उसे समझाता है कि उसे अपनी टीचर की बात माननी चाहिए। अगर वो इसी तरह बिहेव करती रहेगी तो लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचेंगे, तुम्हें अपने टीचर से अच्छी बातें सीखनी चाहिए, इसलिए आइंदा से अपने को कोई भी शिकायत करने का मौका मत देना, ठीक है, मुझसे प्रॉमिस करो। तो सेंगजी दुआन से प्रॉमिस कर देती है और अपने घर चली जाती है। आगे सेंगजी दुआन के बारे में ही हमेशा सोचती रहती है क्योंकि उसे दुआन से पहली ही नजर में प्यार हो गया होता है और वो दुआन से मिलने के लिए नए नए बहाने ढूंढती रहती है। वेल आपको इस ड्रामा में भाई बहन की नोक झोंक भी देखने को मिलेगी जो कुत्ते बिल्लियों की तरह एक दूसरे से सिर्फ लड़ते ही रहते हैं। वेल ये दोनों एक दूसरे से जितना भी लड़ ले वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार भी करते हैं। और इसी तरह कुछ साल बीत जाते हैं और सेंगजी हाई स्कूल में चली जाती है। आगे सेंगयान अपने पापा से कार उधार मांगता है ताकि वो अपना सामान मूव कर सके। तो सेंगजी जैसे ये सुनती है तो उसके दिमाग में एक आइडिया आता है दुआन से मिलने का। तो सेंगजी सेंगयान को कहती है मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, प्लीज मुझे भी अपने साथ लेकर चलो ना। तो सेंगयान कहता है तुम वहाँ पर जाकर क्या करोगी, वहाँ पर जाकर तुम बोर ही हो जाओगी। तो सेंगजी कहती है मुझे भी जाना है, प्लीज मुझे अपने साथ लेकर चलो ना। और सेंगजी जिद करने लगती है। तो उसके मॉम डैड भी कहते हैं अगर ये जाना चाहती है तो लेकर जाओ ना। तो सेंगयान कहता है ठीक है मैं इसे लेकर चला जाऊंगा। अगले दिन सेंगजी अपना स्कूल कंप्लीट करके अपने भाई के कॉलेज आती है। तभी उसकी नजर अपने पापा की कार पर पड़ती है तो वो उस कार के पास जाती है। तो वहाँ पर उसे एक डॉल मिलता है जिसे देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है कि तभी उधर से दुआन आता है और यहाँ पर फिर से इन दोनों की मुलाकात होती है।
तो दुआन कहता है, बिना पूछे किसी के भी सामान को हाथ नहीं लगाना चाहिए। तो सेंगजी कहती है, मुझे नहीं पता था कि ये डॉल तुम्हारी है, अगर मुझे पता होता तो मैं नहीं छूती। तो दुआन कहता है, अगर तुम्हें ये डॉल पसंद है तो तुम इसे रख लो। तो सेंगजी कहती है, अब मैं बड़ी हो गई हूँ, अब मैं डॉल से नहीं खेलती। तो दुआन कहता है, अगर तुम्हें ये डॉल नहीं चाहिए तो मैं इसे फेंक देता हूँ। तो सेंगजी कहती है, नहीं, मैं इसे रख लेती हूँ। आगे वो लोग रूम में जाते हैं तो सेंगजी का सारा ध्यान दुआन पर ही रहता है और वो उसके साथ टाइम स्पेंड करने का मौका ढूंढती रहती है। पर दुआन सेंगजी को बस अपनी एक छोटी बहन मानता है। आगे सेंगजी का नोटबुक दुआन के डेस्क पर ही छूट जाता है। तो सेंगजी दुआन को कहती है कि वो टेक्स्ट बुक उसे लाकर दे दे। तो दुआन कहता है, मैं क्यों लाकर दूं, मैं तुम्हारे भाई को दे देता हूँ, वो तुम्हें लाकर दे देगा। तो सेंगजी कहती है, अगर वो नोटबुक मेरे भाई के हाथ लग गई तो वो मेरी टांगे तोड़ देगा, क्योंकि मैंने अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया है, इसलिए प्लीज वो नोटबुक आप ही लाकर दो ना। तो दुआन कहता है, ठीक है। अगले दिन दुआन सेंगजी को जल्दी स्कूल बुलाता है और अपने सामने उसका होमवर्क कंप्लीट करवाता है। तो सेंगजी को इसी मौके के जरिए दुआन के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिलता है। आगे सेंगजी के पेरेंट्स को एक शादी के लिए बाहर जाना पड़ता है तो वो सेंगजी को भी अपने साथ जाने को कहते हैं, पर सेंगजी जाने से मना कर देती है। तो सेंगजी के पेरेंट्स कहते हैं, ठीक है, अगर तुम शादी में नहीं जाना चाहती तो मैं तुम्हारे भाई को कह देता हूँ, वो यहाँ रहकर तुम्हारा ख्याल रखे। आगे सेंगयान सेंगजी का ख्याल रखता है और वो सेंगयान को अपने साथ डिनर पर भी जाने को कहता है, पर सेंगजी जाने से मना कर देती है। लेकिन जब उसे पता चलता है कि दुआन भी उस डिनर पर आने वाला है तो सेंगजी जाने के लिए मान जाती है। आगे सब डिनर पर जाते हैं तो सेंगजी चोरी छुपे दुआन को ही देखती है और उसकी नजरें दुआन पर ही टिकी रहती है, पर इस बारे में किसी को भी भनक नहीं पड़ती। आगे सेंगजी के पीरियड्स आ जाते हैं तो वो अपने भाई को इस बारे में बताने की कोशिश करती है, पर उसका भाई उसकी एक बात भी नहीं सुनता और उसे वहां पर उतार कर कार पार्क करने के लिए चला जाता है। तो बेचारी सेंगजी इसी हालत में जा रही होती है तो दुआन ये सब नोटिस करता है और सेंगजी से पूछता है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तो सेंगजी कहती है, हाँ मैं बस मुझे बाथरूम जाना है। तो दुआन कहता है, चलो मैं ढूंढ देता हूँ। तो सेंगजी कहती है, मैं खुद चली जाऊंगी। कि तभी दुआन की नजर सेंगजी के कपड़े पर पड़ती है और उसे पता चल जाता है कि सेंगजी के पीरियड्स आ चुके हैं। तो दुआन सेंगजी को बाथरूम लेकर जाता है और कहता है, तुम मेरा यहीं पर इंतजार करना, मैं अभी टिश्यू पेपर खरीद कर लाता हूँ। और दुआन ये कहकर वहाँ से चला जाता है। आगे दुआन सेंगयान को कॉल करता है और उसे बताता है। तो वो दोनों दोस्त मिलकर सेंगजी के लिए पैड खरीदते हैं और दुआन सेंगजी के लिए एक स्कर्ट भी खरीदता है, क्योंकि सेंगजी का स्कर्ट खराब हो गया होता है। आगे वो लोग वो सामान लेकर सेंगजी को पहुंचा देते हैं और इधर दुआन सेंगयान को वहीं पर छोड़कर जाने लगता है। तो सेंगयान कहता है, भाई तुम कहाँ चले, तुम भी यहीं रुको ना। तो दुआन कहता है, अगर मैं यहाँ रुकाना तो सेंगजी को बहुत ही अजीब फील होगा, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ और तुम भी सेंगजी के सामने ऐसा ही प्रिटेंड करना कि जैसे कुछ हुआ ही ना हो। तो सेंगजी फ्रेशनअप होकर बाहर आती है तो बेचारी बहुत ही एम्बेरस रहती है कि वो अब दुआन का सामना कैसे करेगी। लेकिन जब वो बाहर आती है तो दुआन वहाँ रहता ही नहीं, बस उसका भाई रहता है। तो उसका भाई उसे अपने साथ लेकर जाता है। आगे वो सब मिलकर एक साथ डिनर करते हैं और साथ में बहुत सारी मस्ती भी करते हैं। तो सेंगजी को वहाँ पर एक डॉल पसंद आ जाती है तो दुआन उसे वो डॉल गिफ्ट करता है। तो सेंगजी ये देखकर बहुत ही खुश हो जाती है। आगे सेंगजी अपने दोस्त के साथ एक कैफे में खाने के लिए जाती है और उसी कैफे में दुआन काम करता है। तो सेंगजी दुआन को कर पूरी तरह हैरान होती है, क्योंकि सेंगजी को अपने भाई से पता चला था कि दुआन की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही खराब है, इसलिए वो अपना खर्चा निकालने के लिए पार्ट टाइम जॉब करता है। तो दुआन सेंगजी का अच्छे से वेलकम करता है। तो सेंगजी ऑर्डर करने के लिए जाती है तो उसके पास कुछ पैसे कम पड़ जाते हैं। तो दुआन कहता है, तुम रहने दो, आज का ऑर्डर मेरी तरफ से फ्री है। तो सेंगजी कहती है, मैं फ्री में नहीं ले सकती, मुझे पता है आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, मैं इस तरह आपका खर्चा नहीं करवा सकती। तो दुआन कहता है, मैं इतना तो अफोर्ड कर सकता हूँ, तुम बेकार की बातें सोचना बंद करो, बस अपना खाना एंजॉय करो। आगे वो दोनों अपना खाना एंजॉय कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर जैंग आ जाता है, क्योंकि आज जैंग का बर्थडे होता है और जैंग ने ही उन लोगों को बुलाया होता है अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए। आगे सारे दोस्त मिलकर जैन का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। तो जैन सबके सामने सेंगजी को अपनी गर्लफ्रेंड बनने के लिए प्रपोज करने ही वाला होता है कि उससे पहले ही सेंगजी जैन के बर्थडे पार्टी को छोड़कर वहां से चली जाती है। तो जैन भी सेंगजी के पीछे जाता है और सेंगजी को बता देता है कि वो स्कूल टाइम से ही उसे पसंद करता है और वो चाहता है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड बन जाए। तो सेंगजी कहती है, अभी हमें इन सब पर ध्यान नहीं देना चाहिए, अभी हमें पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, अभी हमारी उम्र ही क्या हुई है। और सेंगजी सीधा सीधा जैन को रिजेक्ट कर देती। तो जैन ये सुनकर तो बच्चों की तरह रोने लगता है कि तभी वहाँ पर दुआन आ जाता है, क्योंकि दुआन उन दोनों को अपने कैफे से देख रहा होता है। तो दुआन सेंगजी को समझाता है कि अभी तुम्हारी उम्र नहीं हुई है डेट करने की, इसलिए इस बारे में अभी मत सोचो। तो सेंगजी कहती है, अगर आपने हमारी बातें सुनी होगी तो आपने ये भी सुना होगा कि मैं उसे समझा रही थी कि अभी वो पढ़ाई पर ध्यान दे, मैं भी इन सब के खिलाफ हूँ। तो दुआन कहता है, हाँ मैंने सुना, लेकिन तुम्हें इस तरह उसे रिजेक्ट नहीं करना चाहिए था, तुम्हें प्यार से उसे समझाना चाहिए था। देखो बेचारे को कितना बुरा लग गया, बेचारा रोने लगा। तो सेंगजी कहती है, वो बचपन से ही रोतुमल है, जरा जरा सी बात पर रोने लगता है। अगले दिन सेंगजी स्कूल में होती है तो वो अपने बेस्ट फ्रेंड से बात करने की कोशिश करती है, पर उसकी बेस्ट फ्रेंड उससे बात नहीं करती, उल्टा उसे इग्नोर करती है, क्योंकि उसकी बेस्ट फ्रेंड जैंग से बहुत प्यार करती है। पर जैंग उसके बजाय सेंगजी से प्यार करता है, जिस वजह से उसकी बेस्ट फ्रेंड को इस बात का बहुत ही गुस्सा रहता है। और इसी बात को लेकर सेंगजी की प्यारी दोस्त सेंगजी से दूरी बना लेती है, उसे इग्नोर करती है और ना ही उससे बात करती है। तो बेचारी सेंगजी को बहुत ही बुरा लगता है और उसे समझ में नहीं आता आखिरकार उसे हुआ क्या है। आगे सेंगजी के स्कूल में स्पोर्ट्स डे आने वाला होता है तो सारे स्टूडेंट ने इस स्पोर्ट्स डे में भाग लिया होता है सिवाय सेंगजी के। तो सेंगजी का टीचर सेंगजी को कहता है, तुम्हें भी इस स्पोर्ट्स डे में भाग लेना होगा, तुम जीतो या ना जीतो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इस स्पोर्ट्स डे में सारे स्टूडेंट को भाग लेना होगा और तुम्हें भी, समझी। और सेंगजी का टीचर सेंगजी का नाम जंपिंग गेम में डाल देता है। तो सेंगजी अपने टीचर को कहती भी है कि वो ये काम नहीं कर पाएगी, पर उसका टीचर उसकी एक बात भी नहीं सुनता, उल्टा उसे प्रैक्टिस करने को कहता है। आगे स्पोर्ट्स डे का दिन भी आ जाता है तो सेंगजी अपने गेम की पूरी तैयारी कर लेती है। तो स्पोर्ट्स डे पर उसका भाई और दुआन भी उसके कॉलेज आए हुए होते हैं, क्योंकि उन्हें भी कॉलेज से ऑर्डर मिला होता है स्पोर्ट्स डे को मैनेज करने का।
आगे जब सेंगयान को पता चलता है कि उसकी बहन जंपिंग वाला काम कर रही है तो वो अपनी बहन का खूब मजाक बनाता है, पर दुआन सेंगजी को सपोर्ट करता है। आगे सेंगजी का नंबर आ जाता है तो वो पूरी मेहनत के साथ जंपिंग मारती है, पर बेचारी नहीं कर पाती और बार बार रीटेक लेती है और इस चक्कर में बेचारी घायल भी हो जाती है। तो सेंगयान अपनी बहन की ऐसी हालत देखकर तो पूरी तरह परेशान हो जाता है और उसे अपने पीठ पर उठाकर ले जाने लगता है कि तभी वहाँ पर सेंगजी के पुराने क्लास टीचर की एंट्री होती है, जो दुआन को सेंगयान समझकर उससे बात करने लगते हैं और सेंगजी से पूछते हैं कि ये बंदा कौन है। तो सेंगयान को समझ में नहीं आता कि वो टीचर दुआन को सेंगयान क्यों समझ रहा है और सेंगयान कुछ कहने ही वाला होता है कि सेंगजी उसका मुंह बंद कर देती है और क्लास टीचर को बताती है कि ये उसके पापा हैं और दुआन उसका भाई। तो उसका क्लास टीचर तो ये सुनकर तो पूरी तरह पागल ही हो जाता है। आगे सेंगयान इस हरकत के लिए सेंगजी को खूब डांटता है तो सेंगजी को भी गुस्सा आ जाता है और वो दुआन के पीठ पर चली जाती है। आगे दुआन सेंगजी का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है तो सेंगजी दुआन को ही देखती रहती है। तो दुआन कहता है तुम्हें क्या हुआ, तुम मुंह फुलाकर क्यों बैठी हुई हो? तो सेंगजी कहती है आप कितने अच्छे हो, आप मेरा कितना अच्छे से ख्याल रखते हो, पर मेरा भाई हमेशा मुझे डांटता ही रहता है। तो दुआन कहता है सेंगयान तुमसे बहुत प्यार करता है, जब तुम्हें चोट लगी थी तो तुम्हारे भाई को भी बहुत तकलीफ हुई थी, ऐसा मत कहो कि तुम्हारा भाई तुमसे प्यार नहीं करता, वो तुम्हें डांटता जरूर है पर वो तुमसे बहुत प्यार करता है। कि तभी वहाँ पर सेंगयान आ जाता है और सेंगजी को अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जाता है, लेकिन जाने से पहले उसे वो कैंडी देता है क्योंकि सेंगजी को कैंडी बहुत ही पसंद होती है और सेंगयान स्पेशली सेंगजी के लिए वो कैंडी लाने के लिए ही गया था ताकि उसका मूड ठीक हो सके। तो सेंगजी को ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। अगले दिन सेंगजी स्कूल में रहती है कि तभी वहाँ पर उसकी दोस्त आती है और कहती है क्या तुम मेरे साथ शॉपिंग करने चलोगी? तो सेंगजी अपनी दोस्त को देखकर बहुत ही खुश होती है कि फाइनली उसकी दोस्त ने उससे बात तो की। तो सेंगजी उसके साथ शॉपिंग के लिए चली जाती है। दूसरी तरफ दुआन सेंगयान के कहने पर सेंगजी को स्कूल से लेने के लिए आया हुआ होता है तो वो हर जगह सेंगजी को ढूंढता है पर उसे कहीं भी सेंगजी नहीं मिलती। तो वो परेशान हो जाता है कि आखिरकार सेंगजी गई तो गई कहाँ। दूसरी तरफ सेंगजी की दोस्त सेंगजी को एक झमेले में फंसा देती है और उसे बुली करने वाले लड़कियों के पास लेकर जाती है जो सेंगजी के साथ बहुत ही बदतमीजी करती है और उसे ऑर्डर देती है कि कल वो अपने साथ पैसे लेकर आए। तो सेंगजी ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है क्योंकि उसने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि उसकी बेस्ट फ्रेंड कभी भी उसे इस तरह का धोखा देगी। कि तभी वहाँ पर दुआन आ जाता है और सेंगजी की ऐसी हालत देखकर तो पूरी तरह हैरान होता है। आगे दुआन सेंगजी से पूछता है कि क्या बात है, तो सेंगजी उसे पूरी बात बता देती है। तो दुआन को बहुत ही गुस्सा आता है उन लड़कियों ने सेंगजी के साथ बहुत ही मिसबिहेव किया जिस वजह से सेंगजी को चोट भी लगी। तो सेंगजी कहती है भाई आप टेंशन मत लीजिए, जब मेरे मॉम डैड बिजनेस ट्रिप से वापस आ जाएंगे तो मैं उन्हें सारी बात बता दूंगी। आगे दुआन सेंगयान को भी बता देता है कि उसकी बहन को किसी ने बुली किया है। तो सेंगयान अपने पूरे गैंग के साथ सेंगजी के स्कूल जाता है। तो सेंगजी अपने भाई को देखकर तो पूरी तरह हैरान हो जाती है और वो वहाँ से भागने लगती है, पर उसका भाई उसे भागने नहीं देता और कहता है जिसने भी मेरी प्यारी बहना को तंग किया है मैं उसे आज सबक सिखा कर ही रहूंगा, मुझे बस तुम उसके अड्डे का पता बताओ।
आगे सेंग जी उन लोगों को उसके ठिकाने पर लेकर जाती है तो सेंगयान और दुआन उन लड़कियों को खूब डराता है और अपनी बहन का उन लोगों से बदला लेता है और उसके बाद अपनी बहन के साथ वहाँ से चला जाता है। अगले दिन उन सारे बुली करने वाली लड़कियों को उनके किए की सजा मिलती है और सेंगजी की बेस्ट फ्रेंड अपना ट्रांसफ़र दूसरे स्कूल में करवा लेती है। तो सेंगजी को बुरा तो लगता है पर वो कुछ भी नहीं कहती। आगे सेंगजी के एग्जाम्स भी आ जाते हैं और उसके कुछ दिनों बाद उसका रिजल्ट भी आ जाता है। जब उसके मॉम डैड उसका रिजल्ट देखते हैं तो कहते हैं, तुमने सारे सब्जेक्ट में तो अच्छे मार्क्स लाए हैं पर फिजिक्स में ही तुम अच्छा मार्क्स नहीं ला पाई, इसलिए तुम्हें फिजिक्स पर ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो सेंगजी कहती है, पापा मुझे फिजिक्स पसंद नहीं है और ना ही मुझे उसे पढ़ने में मज़ा आता है। तो उसके पापा कहते हैं, लेकिन तुम्हें अपना सेमेस्टर पूरा करने के लिए फिजिक्स तो पढ़ना ही होगा, इसलिए मैं तुम्हारे भाई को कहता हूँ कि वो तुम्हें फिजिक्स पढ़ाए, तुम्हारा भाई फिजिक्स में नंबर वन है। आगे सेंगयान सेंगजी को फिजिक्स पढ़ाने लगता है पर सेंगजी का जरा सा भी ध्यान नहीं होता और दोनों पढ़ाई कम एक दूसरे से लड़ाई ज़्यादा करते हैं। तो उसके पेरेंट्स अपने बच्चों की ऐसी हरकत देखकर तो पूरी तरह परेशान हो जाते हैं और वो समझ जाते हैं कि ये दोनों साथ बैठकर पढ़ने वाले तो बिल्कुल भी नहीं है, उन्हें सेंगजी के लिए दूसरा टीचर ढूंढना ही पड़ेगा। आगे सेंगजी की मॉम सेंगजी को बताती है कि मैंने तुम्हारे लिए एक फिजिक्स का टीचर ढूंढ लिया है, कल तुम्हें पढ़ाने के लिए आएगा, इसलिए जल्दी से सो जाओ क्योंकि कल सुबह तुम्हें जल्दी उठना होगा। तो बेचारी सेंगजी को फिजिक्स पढ़ने का तो बिल्कुल भी मन नहीं होता और वो अपने टीचर को भगाने का प्लान बनाने लगती है। लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसका टीचर कोई और नहीं बल्कि दुआन है तो उसका फिजिक्स में इंटरेस्ट और जागने लगता है और वो दुआन के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए उसके साथ फिजिक्स पढ़ने लगती है। तो दुआन उसे बहुत ही अच्छे से फिजिक्स पढ़ाता है पर सेंगजी के दिमाग में कुछ घुसता ही नहीं क्योंकि उसे फिजिक्स पसंद ही नहीं होता। तो दुआन समझ जाता है कि इस तरह सेंगजी फिजिक्स नहीं समझने वाली, उसे प्रैक्टिकल दिखाना पड़ेगा। तो दुआन सेंगयान के पास जाता है और कहता है, मुझे नहीं लगता कि सेंगजी इस तरह फिजिक्स सीख पाएगी, इसलिए हमें सेंगजी को फिजिक्स प्रैक्टिकल करके दिखाना पड़ेगा। इसलिए मैं सोच रहा हूँ क्यों ना हम सेंगजी को म्यूजियम लेकर जाएं ताकि उसके दिमाग में कुछ घुसे और फिजिक्स के प्रति उसका नज़रिया बदले। तो सेंगयान कहता है ठीक है। अगले दिन वो लोग म्यूजियम जाते हैं तो सेंगयान उन दोनों को एक साथ छोड़ दे और खुद गेम खेलने के लिए चला जाता है। आगे दुआन सेंगजी को फिजिक्स के बारे में पूरी डिटेल बताता है और उसे प्रैक्टिकल भी दिखाता है। तो सेंगजी का भी नजरिया फिजिक्स को लेकर धीरे धीरे बदलने लगता है। आगे सेंगजी वहाँ बैठकर फिर से ड्राइंग करने लगती है। तो दुआन कहता है तुम ड्राइंग बहुत अच्छा करती हो, तुम आगे चलकर क्या बनना चाहती हो? तो सेंगजी कहती है अभी तक मैंने कुछ सोचा नहीं है, वैसे आप क्या बनना चाहते हो? तो दुआन कहता है गेमिंग प्रोग्रामर बनना चाहता हूँ। तो सेंगजी कहती है भाई जब तक आप अपने सपने को पूरा नहीं कर लेते तब तक आप गर्लफ्रेंड मत बनाना। तो दुआन कहता है ऐसा क्यों? तो सेंगजी कहती है क्योंकि जब आपकी लाइफ में कोई आ जाएगी तब आप मुझसे इस तरह बात नहीं करोगे और मुझसे दूर हो जाओगे। तो दुआन कहता है तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं तुमसे दूर हो जाऊंगा? तो सेंगजी कहती है मेरे दोस्त के भाई के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उसके भाई की गर्लफ्रेंड उसे अच्छी तरह से ट्रीट नहीं करती थी। तो दुआन कहता है ओ तो ठीक है, मैं ऐसी गर्लफ्रेंड बनाऊंगा जो तुम्हें भी अच्छे से ट्रीट करे। तो सेंगजी को ये बात सुनकर बहुत ही बुरा लगता है। तो वो दुआन को कहती है, भाई क्या आप मुझसे एक वादा करेंगे, जब भी आपकी लाइफ में कोई लड़की आएगी जिसे आप अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहते हो तो सबसे पहले आप मुझे इस बारे में बताना। तो दुआन कहता है, ठीक है, अगर मैंने फ्यूचर में कोई भी गर्लफ्रेंड बनाई तो सबसे पहले मैं तुम्हें बताऊंगा, लेकिन तुम्हें भी मुझसे एक वादा करना होगा कि तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान दोगी। तो सेंगजी कहती है, ठीक है, वादा रहा। आगे सेंगजी अपने भाई के सामने झूठ बोलती है कि उसने ऑनलाइन एक बॉयफ्रेंड पटाया है जिससे वो बहुत प्यार करती है। तो सेंगयान को जब इस बारे में पता चलता है तो वो अपनी बहन की बहुत क्लास लगाता है और उसे खूब डांटता है। तो दुआन सेंगजी को समझाता है कि अभी तुम्हारी उम्र नहीं हुई है ये सब करने की, अभी सिर्फ तुम पढ़ाई पर ध्यान दो। वैसे वो लड़का कौन था और कहाँ रहता है और उसकी उम्र क्या है? तो सेंगजी दुआन को बताती है कि वो लड़का भी दुआन जिस शहर में रहता है उसी शहर में रहता है और वो ग्रेजुएशन कर रहा है। तो दुआन जैसे ये सुनता है कि वो लड़का पाँच साल उससे बड़ा है, उसका पारा ही गर्म हो जाता है और वो सेंगजी को कहता है, अभी मैं तुम्हें बड़े प्यार से समझा रहा हूँ, अगर तुमने इन सब में दिमाग लगाया तो मैं उस लड़के की टांगे तोड़ दूंगा और तुम्हारी भी, इसलिए चुपचाप पढ़ाई पर ध्यान दो। तो सेंगजी दुआन के सामने उसकी ही तारीफ करती है और दुआन खुद को ही मारने की बातें करता है। पर दुआन को इस बारे में पता थोड़ी होता है कि सेंगजी जिस लड़के से प्यार करती है वो लड़का वो खुद है। आगे सेंगजी पढ़ाई में अपना पूरा मन लगाने लगती है तो दुआन भी ये सब देखकर बहुत ही खुश होता है। सेंगजी इम्प्रूव कर रही है और अब उसकी फिजिक्स पूरी तरह ठीक हो गई है। तो दुआन सेंगजी को कहता है, तुम फिजिक्स में बहुत ही अच्छा कर रही हो, इसलिए मुझे अब कल से आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर फ्यूचर में तुम्हें फिजिक्स में कोई भी प्रॉब्लम हो तो अपने भाई से पूछ लेना या तुम मुझे मैसेज कर देना, मैं तुम्हें बता दूंगी। तो सेंगजी को बहुत ही बुरा लगता है कि अब दुआन उसे पढ़ाने के लिए नहीं आएगा। आगे न्यू ईयर का दिन आ जाता है तो सेंगजी चोरी छुपे दुआन के पॉकेट में लाल लिफाफा रख देती है और दुआन को इस बारे में कुछ भी पता नहीं चलता। आगे दुआन के पापा की हालत बहुत ही खराब हो जाती है, जिस वजह से उसे अपने शहर लौटना पड़ता है। इधर जब सेंगजी को इस बारे में पता चलता है कि दुआन अपने शहर वापस चला गया है तो उसे बहुत बुरा लगता है। तो सेंगजी सेंगयान से पूछती है, दुआन अपने ग्रेजुएशन सेरेमनी में तो आएगा ना भाई? तो सेंगयान कहता है, हाँ वो उसमें जरूर आएगा, वो उसे मिस नहीं कर सकता। तो सेंगयान ये सुनकर खुश हो जाती है और सीधा जाकर दुआन को कॉल लगाती है और कहती है, मुझे आपका गिफ्ट बहुत ही पसंद आया, मैंने भी आपके लिए एक गिफ्ट खरीदा है, क्या आप मुझे अपना एड्रेस बता सकते हैं, ये गिफ्ट पार्सल कर दूं?
तो मैं आपको
तो दुआन कहता है, तुम पार्सल में क्यों खर्चा कर रही हो, तुमने मेरे बारे में इतना सोचा, मेरे लिए यही काफ़ी है, मुझे कोई गिफ्ट नहीं चाहिए। आगे उन लोगों के ग्रेजुएशन सेरेमनी का दिन भी आ जाता है। तो सेंगजी दुआन को देखकर बहुत ही खुश होती है और उसे फूल भी देती है और सेंगजी अपना लाया हुआ गिफ्ट दुआन को देने की बहुत कोशिश करती है पर उसे मौका ही नहीं मिल पाता। आगे सेंगयान की पूरी क्लासमेट ग्रेजुएशन पास करने की पार्टी करते हैं और साथ में खूब ड्रिंक करते हैं, पर दुआन ड्रिंक नहीं करता क्योंकि उसे ड्रिंक करना पसंद नहीं होता।
पर सेंगयान खूब ड्रिंक कर लेता है, जिस वजह से दुआन को सेंगयान को खुद घर ले जाना पड़ता है। तो दुआन सेंगयान को घर पर छोड़कर जाने लगता है, पर सेंगयान की मॉम दुआन को इतनी रात को बाहर जाने नहीं देती और उसे रात में वहीं पर रुकने को कहती है। तो सेंगजी को ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। आगे दुआन अकेले बाहर बैठा हुआ होता है तो सेंगजी उसके पास जाती है और दुआन से पूछती है, आप बहुत ही परेशान लग रहे हैं, क्या बात है? तो दुआन कहता है, मेरे ऊपर ढेर सारा कर्जा है, इसलिए मुझे कमाकर उन सारे कर्जों को तोड़ना पड़ेगा। तो सेंगजी ये सुनकर पूरी तरह परेशान हो जाती है और कहती है, भाई आप टेंशन मत लो, हम दोनों मिलकर आपके सारे कर्जे को तोड़ देंगे। तो दुआन इस बात पर हंसने लगता है और कहता है, इतना बड़ा भी कर्जा नहीं है जो तुम अपनी पढ़ाई छोड़कर कमाई करोगी। मैं अपने सारे प्रॉब्लम्स खुद हैंडल कर लूंगा, बस तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो, समझी। आगे दुआन अपने घर चला जाता है तो सेंगजी को दुआन के बिना मन नहीं लगता। तो सेंगजी दुआन के करीब रहने के लिए उसके ही शहर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए कड़ी मेहनत करने लगती है और वो पूरी प्लानिंग बना लेती है उस यूनिवर्सिटी में जाने के लिए। धीरे धीरे इसी तरह दिन बीतते जाते हैं और सेंगजी अपने लक्ष्य की ओर बढ़ती जाती है। और इसी बीच में सेंगजी को अपने भाई से पता चलता है कि दुआन की एक गर्लफ्रेंड है। तो सेंगजी जैसे ये बात सुनती है उसे तो बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है और उसे बहुत बुरा लगता है कि दुआन ने अपना प्रॉमिस नहीं निभाया। उसने उससे प्रॉमिस किया था कि जब भी उसकी लाइफ में कोई लड़की आएगी तो सबसे पहले वो उसे बताएगा। आगे सेंगजी को भी रहा नहीं जाता और वो दुआन से मिलने के लिए उसके शहर चली जाती है। दूसरी तरफ सेंगयान और उसकी फैमिली को जब पता चलता है तो वो पागलों की तरह इधर उधर ढूंढते रहते हैं, पर उन्हें कहीं भी दुआन का पता नहीं चलता।
सेंगजी को
तो सेंगयान
सेंगजी को कॉल करता है तो सेंगजी उसे बताती है कि।
वो अपने प्यार से मिलने के लिए यहाँ पर आई है। तो सेंगयान को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो दुआन को कॉल करता है और उसे बताता है कि सेंगजी उसके शहर आई है, इसलिए प्लीज वो उसका ख्याल रखे। आगे दुआन सेंगजी को ढूंढने के लिए एयरपोर्ट पर जाता है। तो सेंगजी दुआन को जैसे ही एक लड़की के साथ देखती है तो वो समझ जाती है कि दुआन की एक गर्लफ्रेंड है। तो उसका ये सब देखकर तो पूरी तरह दिल ही टूट जाता है। तो दुआन जैसे ही सेंगजी को देखता है तो उसे खूब डांटता है कि वो एक लड़के के चक्कर में इतनी दूर अकेले कैसे आ गई, वो भी बिना अपनी फैमिली को बताए। तो सेंगजी उसके किसी भी बात का जवाब नहीं देती, सिर्फ रोती है। तो दुआन कहता है, क्या तुम उस लड़के से मिली? तो सेंगजी कहती है, हाँ मैं उससे मिली, पर वो मुझे पसंद नहीं करता। मैंने बेकार में ही ये सोच लिया कि वो भी मुझे पसंद करता है और उसके चक्कर में मैं यहाँ पर आ गई। तो दुआन को सेंगजी की ऐसी हालत देखी नहीं जाती तो वो सेंगजी को कहता है, जाओ फ्रेशनअप होकर आओ, मैं तुम्हारे लिए टिकट खरीद लेता हूँ। आगे सेंगजी बाथरूम जाती है और वहाँ जाकर भोकार भोकार कर रोती है और अपने दिल को हल्का करती है। उसके बाद वो दुआन के साथ बैठकर नाश्ता करती है। तो दुआन सेंगजी को चेयर अप करने की कोशिश करता है, पर सेंगजी का कोई भी मूड नहीं होता हंसने का, क्योंकि बेचारी का दिल टूटा होता है और दुआन को इस बारे में कोई खबर भी नहीं होती। आगे सेंगजी दुआन को उसका दिया हुआ गिफ्ट लौटा देती है एज अ गिफ्ट के तौर पर और सेंगजी वहाँ से चली जाती है। आगे सेंगजी अपने शहर पहुँचती है तो उसका भाई उसे खूब डांटता है, पर सेंगजी अपने भाई को गले लगाकर खूब रोती है। तो सेंगयान समझ जाता है सेंगजी बहुत ही बुरे हालात से गुजर रही है। तो सेंगयान कहता है, मैं तो तुम्हें नहीं डांट रहा, लेकिन घर जाने के बाद मॉम डैड तुम्हें जरूर डांटेंगे, इसलिए उनकी डांट खाने के लिए तैयार हो जाओ। आगे सेंगजी घर जाती है तो कोई भी उसे कुछ भी नहीं कहता और सेंगजी अपने रूम में चली जाती है। आगे सेंगयान अपने पेरेंट्स को समझाता है कि वो सेंगजी को ना डांटे, क्योंकि बेचारी सेंगजी को खुद ही बहुत बड़ा धक्का लग चुका है और अब वो अपनी लाइफ में ऐसी गलती कभी भी नहीं करेगी, इसलिए इस बार वो उसे जाने दे। तो उसके पेरेंट्स भी कहते हैं हम सेंगजी के सामने ऐसा प्रिटेंड करेंगे जैसे कुछ हुआ ही ना हो, लेकिन अब से हम सेंगजी पर कड़ी नज़र रखेंगे, उसे इंटरनेट यूज़ करने नहीं देंगे और उससे उसका मोबाइल भी छीन लेंगे। दूसरी तरफ सेंगजी दुआन का दिया हुआ हर सामान को एक बॉक्स में भरती है और अपने प्यार को यहीं पर दफन कर देती है। आगे सेंगजी दो साल कड़ी मेहनत करती है और वो दुआन की शहर की यूनिवर्सिटी में दाखिला पा लेती है। आगे सेंगजी अपनी लाइफ में बहुत ही खुश रहती है। उसकी तीन दोस्तें भी होती है जो उस पर जान छिड़कती है और उन चारों दोस्तों में बहुत ही प्यार रहता है। सेंगजी के कॉलेज में एक लड़का भी होता है जो सेंगजी पर लाइन मारता है, पर सेंगजी उस पर ध्यान ही नहीं देती। आगे सेंगजी अपनी दोस्त का बर्थडे मनाने के लिए रेस्टोरेंट जाती है और उस रेस्टोरेंट में दुआन भी रहता है, पर वो दोनों एक दूसरे को नहीं देख पाते और अपनी अपनी पार्टी में चले जाते हैं। इधर दुआन अपने कलीग्स के साथ खूब मस्ती कर रहा होता है और इधर सेंगजी अपने दोस्तों के साथ खूब मस्ती कर रही होती है। तो वो लड़का सेंगजी के करीब जाने की कोशिश करता है और उसके बारे में भी जानने की कोशिश करता है, पर सेंगजी उसे कुछ भी अपने बारे में नहीं बताती। आगे सेंगजी का उस पार्टी में मन नहीं लग रहा होता है तो वो फ्रेश हवा खाने के लिए बाहर जाती है और वो एक्सीडेंटली दूसरे का कोट अपना कोट समझ करके उठा लेती है और उसे लेकर बाहर चली जाती है कि तभी उस कोट से सिगरेट का पैकेट नीचे गिर जाता है और दुआन उस सिगरेट को देख लेता है और यहाँ दोनों की मुलाकात दो साल के बाद पहली बार होती है।
इन तो
दुआन कहता है दो साल में तुम काफी बदल गई हो बच्ची, अब तो तुम सिगरेट भी पीने लगी हो और शराब भी। तो सेंगजी कहती है मैं सिगरेट नहीं पीती, ये सिगरेट मेरा नहीं है। तो दुआन कहता है झूठ बोलना बंद करो बच्ची, तुम्हारे पॉकेट से निकला है और तुमने शराब भी पी है, तुम झूठ कैसे बोल सकती हो। तो सेंगजी कहती है ये मेरा नहीं है। तो दुआन कहता है वैसे तुमने मेरे मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं दिया, तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना मैसेज किया है, लेकिन तुमने दो साल में एक बार भी मेरे मैसेज का रिप्लाई नहीं किया, क्या मुझसे कोई गलती हो गई है जो तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। तो सेंगजी कहती है ऐसी कोई बात नहीं है, बस मैं पढ़ाई में बिजी हो गई थी जिस वजह से मैं रिप्लाई नहीं कर पाई। तो दुआन कहता है ओ ऐसी बात है, और दुआन उसे बच्ची समझकर बच्ची बच्ची कहने लगता है। तो सेंगजी को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहती है अब मैं बच्ची नहीं रही, अब मैं बड़ी हो गई हूँ। तो दुआन इस बात पर भी सेंगजी का मजाक बनाने लगता है। तो सेंगजी को बहुत ही गुस्सा आता है और वो जाने लगती है। तो दुआन कहता है तुम इतनी रात को बाहर रहोगी, अब तुम्हें घर चले जाना चाहिए, चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। तो सेंगजी कहती है मैं छोटी बच्ची नहीं रही, मैं अपने दोस्तों के साथ चली जाऊंगी।
अब मैं
और सेंगजी ये कहकर वहाँ से चली जाती है।
आगे सेंगजी पार्टी के अंदर जाती है, अपनी दोस्त का बर्थडे मनाती है और उसके बाद वो अपनी हॉस्टल की तरफ निकल पड़ती है क्योंकि उसकी मॉम ने उसे साफ साफ ऑर्डर दिया होता है कि वो 10 बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकती। तो सेंगजी घर की तरफ जाने लगती है कि तभी वहाँ पर दुआन आ जाता है और कहता है चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। तो सेंगजी कहती है मैं खुद चली जाऊंगी। तो दुआन कहता है तुमने तो कहा था कि तुम्हारे दोस्त तुम्हें छोड़ेंगे, पर मुझे तो कोई दिख नहीं रहे। आगे दुआन सेंगजी को घर छोड़ता है तो सेंगजी उससे कटी कटी रहती है और उससे पहले की तरह बात नहीं करती और दुआन ये सब नोटिस भी कर रहा होता है और उसे बुरा भी लगता है, पर वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता। आगे दुआन सेंगजी को कॉलेज छोड़ता है और कहता है तुम अभी भी बच्ची हो, इसलिए आइंदा से बाहर में ड्रिंक मत करना, तुम्हें पता है ना बाहर में कैसे कैसे लोग घूमते हैं। तो सेंगजी कहती है मैं अजनबियों के साथ नहीं थी, वो सब हमारे ही कॉलेज के थे, इसलिए मैंने उनके साथ ड्रिंक किया, वैसे मैं आगे से ख्याल रखूंगी। और सेंगजी ये कहकर वहाँ से चली जाती है और दुआन भी वहाँ से चला जाता है। तो सेंगजी को बहुत ही बुरा लगता है कि अब भी वो दुआन के नज़र में एक छोटी सी बच्ची ही है और अब भी दुआन उसे बस एक बच्ची की नज़र से देखता है, ना कि एक लड़की की नज़र से। आगे सेंगजी के पापा सेंगजी को मैसेज करते हैं कि वो दुआन को खाने पर ले जाए क्योंकि दुआन ने हमारी बहुत हेल्प, जब वो स्कूल में थी तो दुआन ने उसकी पढ़ाई में बहुत हेल्प की थी और उसने हमेशा उसकी रक्षा भी तो की है, इसलिए तुम्हें दुआन को ट्रीट पर लेकर जाना चाहिए। तो सेंगजी भी सोचती है दुआन ने हमेशा उसके साथ अच्छा ही किया, कभी भी उसके साथ कुछ भी बुरा नहीं किया, तो वो दुआन को इस तरह ट्रीट क्यों करे। भले ही वो दुआन से प्यार करती है पर दुआन को तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता और इसमें दुआन की क्या गलती अगर वो उससे प्यार नहीं करता। तो सेंगजी अपने पापा के कहने पर दुआन को अपने साथ डिनर पर इनवाइट करती है और उसके साथ बहुत ही फॉर्मली बात करती है। तो दुआन कहता है ठीक है अगले हफ्ते हम लोग डिनर पर चलेंगे। आगे उसका पीछा ही नहीं छोड़ रही होती है, उसे फालतू के गिफ्ट भेजती रहती है और उसे ढेर सारे मैसेज और कॉल भी करती है। तो दुआन उसे बार बार समझाता है कि उन दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हो सकता और वो उसे कॉल करना बंद कर दे, पर जियांग दुआन की एक बात भी नहीं सुनती और उसे खूब कॉल और मैसेज करती है और उसे मिलने के लिए भी बुलाती है, पर दुआन उसे इग्नोर करता है। इधर सेंगजी की दोस्त फिल्म देखने का प्लान बनाते हैं तो सेंगजी को भी वो लोग जाने को कहते हैं। तो सेंगजी कहती है मैं नहीं जा सकती, मेरा किसी के साथ अपॉइंटमेंट फिक्स है, पर वो लोग उसकी बात नहीं मानते और उसे जबरदस्ती अपने साथ जाने को कहते हैं। तो सेंगजी कहती है ठीक है मैं तुम लोगों के साथ चलूंगी। आगे वीकेंड आ जाता है तो सेंगजी अपने दोस्तों के साथ नहीं जाती, उन्हें अकेला भेज देती है और वो दुआन से मिलने के लिए चली जाती है। दूसरी तरफ दुआन सेंगजी से मिलने के लिए जा ही रहा होता है कि तभी अचानक उसकी तबीयत खराब हो जाती है और उसके पेट में खूब दर्द होने लगता है। इधर सेंगजी दुआन का इंतजार कर रही होती है पर दुआन नहीं आता। तो दुआन सेंगजी को कॉल करता है और उसे खाना ऑर्डर करने को कहता है। तो सेंगजी दुआन की आवाज सुनकर ही समझ जाती है कि दुआन की तबीयत खराब है। तो सेंगजी दुआन को कहती है तुम कहाँ हो, मुझे अपना एड्रेस बताओ। तो दुआन उसे अपना एड्रेस बताता है। तो सेंगजी दुआन के ऑफिस पहुंचती है और दुआन की ऐसी हालत देखकर वो बहुत ही परेशान हो जाती है और दुआन को अपने साथ हॉस्पिटल ले जाने लगती है।
तो वो टैक्सी रोकने की बहुत कोशिश करती है, पर कोई भी टैक्सी नहीं रुकती, जिस चक्कर में वो दोनों एक दूसरे को किस कर लेते हैं और उसके बाद एक दूसरे को देखकर अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं।
आगे
आगे सेंगजी दुआन को हॉस्पिटल लेकर जाती है तो डॉक्टर उसे बताते हैं कि दुआन की हालत बहुत ही खराब है, हमें एक सर्जरी करनी होगी। तो दुआन सर्जरी के लिए मान जाता है। आगे दुआन की सर्जरी स्टार्ट हो जाती है। इधर सेंगजी की मॉम सेंगजी को कॉल करती है और उससे पूछती है कि वो कहाँ पर है। तो सेंगजी अपनी मॉम को पूरी बात बता देती है। तो सेंगजी की मॉम को दुआन के लिए बहुत बुरा लगता है और सेंगजी की मॉम सेंगजी को बताती है कि दुआन का अब इस दुनिया में कोई भी नहीं है। सत्रह साल की उम्र में ही उसके ऊपर से अपनों का साया गुजर गया था और उसके बाद उसकी माँ भी उसे छोड़कर चली गई थी, जिस वजह से उसके ऊपर ढेर सारा कर्जा हो गया था और हमने भी उसे कर्जा दिया था, लेकिन दुआन ने सूद समेत हमारा कर्जा हमें वापस लौटा दिया। दुआन बहुत ही अच्छा लड़का है, लेकिन उसके साथ बहुत बुरा हुआ, तब से बेचारा अकेला ही रह रहा है। तो सेंगजी को ये बात सुनकर बहुत ही बुरा लगता है। आगे दुआन का ऑपरेशन हो जाता है तो सेंगजी दुआन से मिलने के लिए जाती है। तो दुआन कहता है अब मैं ठीक हूँ, अब तुम्हें घर जाना चाहिए और घर जाने से पहले कुछ खा लेना, ठीक है। और दुआन सेंगजी को घर भेज देता है, पर सेंगजी घर नहीं जाती और वो दोबारा लौटकर दुआन के पास आ जाती है और कहती है मैं आपको अकेला छोड़कर नहीं जा सकती, मैं आज रात आपके साथ यहीं रुकूंगी। आगे सेंगजी दुआन का हॉस्पिटल में बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है और धीरे धीरे वो दोनों एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। आगे दुआन जिस रूम में रहता है उस रूम में एक बूढ़े अंकल भी रहते हैं जिन्हें सुनने में प्रॉब्लम होती है और वो बहुत ऊंचा सुनते हैं। तो उस अंकल को ये गलत फहमी हो जाती है कि सेंगजी और दुआन हस्बैंड वाइफ हैं। तो अंकल उन दोनों को एक दूसरे के साथ अच्छे से रहने को कहते हैं और अंकल दुआन को भी कहते हैं तुम्हारी वाइफ कितनी अच्छी है, तुम्हारा कितना ख्याल रखती है, तुम्हें भी अपनी वाइफ का ख्याल रखना चाहिए, उसे प्यार देना चाहिए, ऐसी वाइफ तो किस्मत वालों को मिलती है। तो दुआन उस अंकल को समझाने की कोशिश करती है सेंगजी उसकी वाइफ नहीं बल्कि बहन है, पर वो अंकल उसकी बात ही नहीं सुनते क्योंकि उन्हें सुनने में प्रॉब्लम होती है। तो दुआन भी इस बात का मजाक बना देता है और सेंगजी को अपनी वाइफ मान लेता है। तो सेंगजी को बहुत ही बुरा लगता है कि दुआन ऐसे कैसे इतने बड़े रिश्ते का मजाक बना सकता है और यहाँ पर दोनों एक दूसरे को टसन देते हैं। आगे दुआन को डिस्चार्ज मिल जाता है तो सेंगजी दुआन को कहती है तुम इस तरह हमारे रिश्ते का मजाक कैसे बना सकते हो। तो दुआन कहता है तुम्हें भी पता है ना उस अंकल को सुनने में प्रॉब्लम थी और वैसे भी मैं हॉस्पिटल में बैठे बैठे बोर हो रहा था तो वो अंकल मेरे साथ मस्ती कर रहे थे तो मैं भी थोड़ा मस्ती करने लगा, तो इसमें क्या बड़ी बात हो गई। तो सेंगजी कहती है तुम बोर हो रहे थे तो इसलिए तुमने हमारे रिश्ते का मजाक बना दिया। और सेंगजी को इस बात से बहुत ही बुरा लगता है। आगे वो लोग घर जाते हैं तो सेंगजी दुआन को समझाती है कि अगर तुम्हें जल्दी ठीक होना है तो अपनी दवाई टाइम पर लेना, जल्दी सोना और ज़्यादा काम मत करना और खाने पीने का अच्छे से ख्याल रखना, ठीक है। और सेंगजी ये कहकर जाने लगती है तो दुआन कहता है मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। तो सेंगजी कहती है मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ, मैं खुद जा सकती हूँ। और सेंगजी ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे सेंगजी को समझ में आ जाता है चाहे वो दुआन के लिए कुछ भी कर ले
दुआन बस उसे एक छोटी बच्ची ही समझता है, उसे बस अपनी एक बहन मानता है, उसे कभी भी वो एक लड़की की तरह नहीं देख सकता, ना ही उससे कभी प्यार कर सकता है।
और और
तो बेचारी सेंगजी का ये सब सोच सोच कर ही दिल टूट जाता है।
दूसरी तरफ़ दुआन को सेंगजी की बेरुखी बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती और उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार उसने ऐसा क्या कर दिया जो सेंगजी इतनी नाराज़ है। तो दुआन अपने कलीग से इस मैटर को लेकर बात करता है तो उसकी बॉस बताती है कि तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी, तुमने एक लड़की का मज़ाक बना दिया, तुम्हें पता है ना कुछ साल पहले ही उसका दिल टूटा है और तुमने उसके सामने ही शादी का मज़ाक बना दिया, तुमने बहुत बड़ी गलती की है, तुम्हें उससे माफ़ी मांगनी चाहिए। तो दुआन कहता है अब मैं क्या करूँ, मुझसे तो गलती हो गई। तो उसकी बॉस कहती है तुम्हें सेंगजी को डिनर पर लेकर जाना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए और उसका मूड ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए, शायद वो तुम्हें माफ़ कर दे।
दूसरी तरफ़ मैंग सेंगजी को पटाने में लगा हुआ होता है, वो उसके साथ बाहर जाता है, उसके साथ टाइम स्पेंड करता है, पर सेंगजी को मैंग में जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं होता। आगे न्यू ईयर की इवनिंग आ जाती है तो उसके सारे दोस्त बाहर पार्टी करने जाते हैं, पर सेंगजी नहीं जाती क्योंकि उसे भीड़ भाड़ वाली जगह पसंद नहीं होती और बाहर बहुत ज़्यादा ठंड भी होती है, जिस वजह से सेंगजी ड्रॉम में ही रुक जाती है।
आगे दुआन सेंगजी को डिनर पर इनवाइट करता है तो सेंगजी जाना तो नहीं चाहती पर उसे जाना पड़ता है क्योंकि उसका खाना उधार रहता है दुआन पर। आगे वो दोनों
साथ में डिनर कर रहे होते हैं और आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि तभी उधर से जियांग अपनी दोस्त के साथ उसी रेस्टोरेंट में खाने के लिए आती है। तो जियांग जैसे ही दुआन और सेंगजी को एक साथ देखती है तो उसे गलत फहमी हो जाती है दुआन सेंगजी की गर्लफ्रेंड है।
कि तो जियांग इस बात को लेकर दुआन से लड़ाई करने लगती है और उसके मुंह पर पानी भी फेंक देती है। तो सेंगजी को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जियांग के मुंह पर पानी फेंक देती है और इसी बात को लेकर यहाँ पर लड़ाई हो जाती है। तो दुआन उन दोनों को शांत करके सेंगजी को वहाँ से लेकर चला जाता है। आगे सेंगजी दुआन की ऐसी हालत देखती है तो वो कहती है कि अगर वो लड़की आपको बुली कर रही है तो प्लीज़ आप बर्दाश्त मत कीजिए,
उल्टा उसके खिलाफ आवाज़ उठाइए क्योंकि जितना आप दबेंगे वो आपको उतना ही दबाएंगे। और सेंगजी दुआन की फिक्र करने लगती है तो दुआन को भी ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है कि तभी वहाँ पर बर्फ पड़ने लगती है।
तो दुआन सेंगजी को बताता है कि
ये इस साल की पहली बर्फ है। तो सेंगजी ये बात सुनकर खुश हो जाती है और भगवान से प्रे करने लगती है कि वो हमेशा दुआन के साथ रहे और दुआन को उससे प्यार हो जाए। और इधर दुआन सेंगजी के लिए मांगता है कि सेंगजी जो भी विश मांग रही है वो पूरी हो जाए। आगे दुआन को भी सेंगजी से धीरे धीरे प्यार होने लगता है पर उसे पता नहीं चलता। अगली सुबह सेंगजी दुआन के कंपनी आती है उसे एक कैमरा देने के लिए ताकि वो कैमरा वो अपने रूम के बाहर लगा दे। अगर वो लड़की दोबारा उसे परेशान करने के लिए आए तो उसके पास सबूत हो उसके खिलाफ रिपोर्ट करने के लिए। इधर दुआन को जब पता चलता है कि सेंगजी उससे मिलने के लिए आई है तो वो खुशी खुशी होकर नीचे जा रहा होता है कि तभी उसकी बॉस उसे बताती है कि जियांग भी नीचे आई है और वो तुमसे मिलने की जिद कर रही है, लेकिन तुम टेंशन मत लो, मैंने गार्ड को कह दिया है कि उसे वहाँ से भगा देने के लिए। इधर दुआन जैसे ये सुनता है कि जियांग भी नीचे आई है तो उसे सेंगजी की फिक्र होने लगती है।
तो
वो दौड़कर नीचे जाता है और सेंगजी से पूछता है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो सेंगजी उसे बताती है कि वो उसके लिए एक कैमरा लेकर आई थी। तो दुआन कहता है अगली बार तुम्हें मुझसे अगर मिलना हो तो पहले मुझे इन्फॉर्म कर दिया करो, उसके बाद ही मुझसे मिलने आना, समझी? तो सेंगजी को ये बात सुनकर बहुत ही बुरा लगता है।
जिस वजह से वो देवदास मोड में चली जाती है। आगे सेंगजी के एग्जाम्स आने वाले होते हैं तो वो लोग जमकर पढ़ाई करते हैं, पर सेंगजी का पढ़ाई में बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता, लेकिन किसी तरह वो अपना सारा एग्जाम देकर अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने के लिए जाती है और अपने दिल को हल्का करने के लिए जाती है। दूसरी तरफ दुआन सेंगजी को मैसेज भेजता है, पर सेंगजी उसके मैसेज को पढ़कर इग्नोर कर देती है। तो दुआन को बहुत ही गुस्सा आता है और वो उसे कॉल करता है और कहता है तुमने मेरा मैसेज पढ़कर इग्नोर क्यों कर दिया। तो सेंगजी उसके किसी बात का जवाब नहीं देती। तो दुआन को सेंगजी के बात करने के लहजे से पता चल जाता है कि सेंगजी ने ड्रिंक किया है। तो दुआन सेंगजी से पूछता है कि तुम कहाँ पर हो, तो सेंगजी उसे अपना पता बता देती है। आगे सेंगजी सबको बताती है कि मेरा भाई मुझे लेने आने वाला है, इसलिए मैं जा रही हूँ। और सेंगजी नशे की हालत में बाहर चली जाती है। तो मैंग भी उसके पीछे पीछे जाता है और उसकी केयर करता है। और मैंग सेंगजी को बताने ही वाला होता है कि वो उससे बहुत प्यार करता है कि तभी वहाँ पर दुआन आ जाता है और मैंग को कहता है अब इसका भाई आ चुका है, अब तुम जा सकते हो। और दुआन सेंगजी को लेकर वहाँ से चला जाता है। आगे सेंगजी नशे की हालत में बहुत ही पागलों वाली हरकत करती है, पर दुआन को सेंगजी की ये सारी हरकत भी बहुत पसंद आती है और वो सेंगजी के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत ही खुश होता है। आगे सेंगजी नशे हालत में दुआन को बता देती है कि वो किसी से प्यार करती है, पर वो उसे पसंद नहीं करता। और सेंगजी दुआन को अपनी पूरी लव स्टोरी बता देती है। तो दुआन को भी बहुत बुरा लगता है कि सेंगजी इतने पेन में है। तो दुआन सेंगजी से पूछती है वो लड़का कौन है, पर सेंगजी कोई जवाब नहीं देती। आगे सेंगजी सो जाती है तो दुआन सेंगजी को ही देखता रहता है और कहता है तुम उस लड़के से बहुत प्यार करती हो ना, वैसे तुम्हारा मेरे बारे में क्या ख्याल है, मैं भी हैंडसम हूँ और मैंने अपने सारे कर्जे को भी चुका लिया और अब मैं अच्छा खासा कमाता भी हूँ और एक सेटल लाइफ भी है। मैं भी तो तुम्हारे साथ बहुत ही अच्छे से रहता हूँ, हमेशा तुम्हारी बात मानता हूँ, तुम्हारी केयर करता हूँ, क्या तुम मुझे उस नज़र से नहीं देख सकती। और दुआन फाइनली सेंगजी के सामने अपने दिल को खोल कर रख देता है और कहता है अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन सकता हूँ। पर सेंगजी उसकी किसी बात का जवाब नहीं देती क्योंकि वो सोई हुई रहती है। और दुआन भी अपने दिल को कंट्रोल कर लेता है क्योंकि उसे लगता है कि सेंगजी किसी और से प्यार करती है, पर उसे क्या पता सेंगजी जिस लड़के से प्यार करती है वो लड़का वो खुद है, पर, पर वो इतना बड़ा डफर है कि उसे खुद नहीं दिखाई देता कि सेंगजी उससे कितना प्यार करती है।
दूसरी तरफ दुआन घर आता है तो जियांग उसका घर के बाहर ही इंतजार कर रही होती है और जियांग दुआन से माफी मांगती और कहती है मुझे माफ कर दो, मुझे ये सब नहीं करना चाहिए था। पर दुआन उसकी एक बात भी नहीं सुनता। तो जियांग कहती है तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, जबकि तुम्हें पता है कि तुम लोगों ने मेरे साथ कितना गलत किया है। क्या तुम भूल गए कि तुम्हारे पापा ने मेरे पापा को जान से मार डाला था और तुमने अपनी माँ को प्रॉमिस किया था कि तुम पूरी लाइफ मेरा ख्याल रखोगे, क्या तुम भूल गए? तो दुआन कहता है मेरी मॉम ने तुमसे जो वादा किया था मैंने वो सब पूरा किया, मैंने तुम्हारे सारे खर्चों को चुका दिया है, इसलिए प्लीज बंद करो, मैं भी थक चुका हूँ, तुम्हारी वजह से मुझे बहुत कुछ झेलना पड़ा, लेकिन अब मैं और नहीं सह सकता। और दुआन ये कहकर अंदर चला जाता है। तो जियांग चिल्लाती रहती है पर दुआन उसकी एक बात भी नहीं सुनता और अंदर चला जाता है। वेल फाइनली हमें यहाँ पर ये पता चलता है कि दुआन जियांग को क्यों झेल रहा था, क्योंकि दुआन के पापा ने जियांग के पापा को जान से मार डाला था, जिस वजह से दुआन का जियांग की फैमिली के ऊपर कर्ज था। लेकिन दुआन ने अपनी पूरी कोशिश की जियांग की फैमिली का कर्जा उतारने के लिए। उसने पार्ट टाइम जॉब किया
और उसने उस उम्र में वो सब कुछ झेला जो वो झेलना डिजर्व नहीं करता था। स्कूल के सारे बच्चे उसे खूनी का बेटा कहते थे और जियांग भी उसे अच्छे से बात नहीं करती थी, पर दुआन हमेशा कोशिश करता था कि वो जियांग को खुश रख सके। वेल दुआन के पापा ने जो गलती की उसकी सजा दुआन को क्यों मिले? उसने तो कुछ भी नहीं किया था, लेकिन उसे अपने पापा की वजह से वो सब कुछ झेलना पड़ा जो वो बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करता था।
जो
दूसरी तरफ सेंगजी को जब होश आता है और उसे कल रात की थोड़ी थोड़ी बातें याद आती है तो उसे बहुत ही शर्मिंदगी महसूस होती है। आगे दुआन सेंगजी को कॉल करता है और कहता है मैं तुम्हारा नीचे इंतजार कर रहा हूँ,
तुम जल्दी से नीचे आओ। आगे सेंगजी नीचे आती है कि तभी वहाँ पर मैंग आ जाता है और उससे अपने प्यार का इजहार कर देता है।
बड़े प्यार से उसे तो क्या हम दोस्त बनकर रह सकते हैं?
रिजेक्ट
तो सेंगजी कहती है हाँ क्यों नहीं। दूसरी तरफ दुआन को उन दोनों की नजदीकियां बिल्कुल भी पसंद नहीं आती, उल्टा उसे ये गलतफहमी हो जाती है कि सेंगजी जिस लड़के से प्यार करती है वो लड़का मैंग है। आगे दुआन सेंगजी से डायरेक्टली पूछ ही लेता है कि वो जिस लड़के से प्यार करती है क्या वो लड़का मैंग है? तो सेंगजी कहती है बिल्कुल भी नहीं, वैसे तुम्हें मेरे प्यार के बारे में कैसे पता? तो दुआन कहता है कल रात नशे में तुमने मुझे अपने बारे में सब कुछ बता दिया था, वैसे वो लड़का कौन, क्या तुम मुझे उसके बारे में नहीं बताओगी?
क्या
तो सेंगजी उसे कुछ भी नहीं बताती। तो दुआन को और गुस्सा आ जाता है और वो उस लड़के को ही बुरा भला कहने लगता है। वेल सेंगजी दुआन को क्या बताए कि वो जिस लड़के से प्यार करती है वो लड़का वो खुद है। आगे सेंगजी घर आती है तो उसके मॉम डैड उसे देखकर बहुत ही खुश होते हैं। आगे सेंगजी को सब एक प्रिंसेस की तरह ट्रीट करते हैं और उसका खूब ख्याल रखते हैं। आगे सेंगजी की मॉम सेंगयान को कहती है मैंने तुम्हारे लिए एक डेट फिक्स की है, इसलिए इस बार मना मत करना, तुम हर बार मना कर देते हो, अगर तुम्हें कोई लड़की पसंद है तो हमें बता क्यों नहीं देते? तो सेंगयान कहता है मॉम मैं आपको कितनी बार कहूँ, मुझे इन सब में नहीं पड़ना। आगे सेंगजी अपने भाई को डेट पर जाने के लिए मनाने की कोशिश करती है पर उसका भाई नहीं मानता। तो सेंगजी कहती है कि आपको कोई लड़की पसंद है, आप मुझे बता सकते हो भाई। तो सेंगयान कहता है मुझे कोई भी पसंद नहीं है क्योंकि मुझे इन सब झमेले में नहीं पड़ना। दूसरी तरफ दुआन अपने दोस्त से मिलने के लिए जाता है क्योंकि उस दोस्त की बहुत जल्द शादी होने वाली होती है। तो उसका दोस्त उसके लव लाइफ के बारे में पूछता है। पहले तो दुआन बताने से मना कर देता है पर अपने दोस्त के जिद करने पर वो उसे बता देता है कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की बहुत ही यंग है और वो किसी और से प्यार करती है। तो उसका दोस्त जब उसकी पूरी बात सुनता है तो वो कहता है मुझे लगता है वो लड़की तुमसे प्यार करती है क्योंकि उस लड़की ने जिस तरह का हुलिया तुम्हें बताया है ना, वो हुलिया बिल्कुल तुम पर सूट करता है।
कि
तो दुआन ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और कहता है ऐसा नहीं हो सकता, वो मुझे पसंद नहीं करती। तो उसका दोस्त कहता है मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकता हूँ कि वो लड़की तुम्हें ही पसंद करती है। तो दुआन जैसे ये सुनता है उसके दिल में तो लड्डू फूटने लगते हैं। आगे उस दोस्त के शादी का दिन भी आ जाता है तो सारे दोस्त उसकी शादी में आते हैं, सेंगजी और सेंगयान भी आते हैं और दुआन भी उस शादी में आता है। तो दुआन सेंगयान के साथ एक लड़की की तरह फ्लर्ट करने लगता है। तो सेंगयान को ये सब देखकर तो पूरी तरह हैरानी होती है। वेल आपको यहाँ पर दो दोस्त की मस्ती भरी कॉमेडी देखने को मिलेगी। तो सेंगयान दुआन के ऐसे बिहेवियर को देखकर तो पूरी तरह पगला जाता है और अपनी बहन को बीच में बैठा देता है। तो बेचारी सेंगजी बैठना तो नहीं चाहती पर उसे मजबूरन बैठना पड़ता है। आगे दुआन सेंगजी के साथ भी फ्लर्ट करने लगता है और गुआन सेंगजी से उसके प्यार के बारे में पूछने लगता है। तो सेंगजी अपना पीछा छुड़वाने के लिए दुआन से झूठ बोलने लगती है। तो दुआन समझ जाता है कि सेंगजी उसे ही पसंद करती है।
आगे सेंगजी दुआन के सवालों को सुनकर पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो पार्टी छोड़कर घर जाने लगती है। तो दुआन भी उसके पीछे जाता और उसे घर छोड़ता है, लेकिन दुआन रास्ते में भी सेंगजी से उसके बॉयफ्रेंड के बारे में ही पूछता रहता है। तो बेचारी सेंगजी ये सब सुन सुनकर तो पूरी तरह पगला जाती है और सेंगजी को दुआन का बिहेवियर बहुत ही अजीब लगता है, क्योंकि पहले दुआन ने कभी भी इस तरह का बिहेव नहीं किया होता है जिस तरह वो रिसेंटली कर रहा होता है। आगे दुआन सेंगजी को कहता है, कल तुम वापस जा रही हो ना, तुम्हारी फ्लाइट भी सुबह की है ना, मेरी भी है, चलो साथ में चलते हैं। तो सेंगजी कहती है ठीक है। आगे दुआन सेंगजी को एक ब्रासलेट गिफ्ट करता है। तो सेंगजी ये देखकर बहुत ही हैरान होती है, पर उसे लगता है कि दुआन बस उसे अपनी बहन समझकर उसे ये गिफ्ट कर रहा है। अगले दिन दुआन सेंगजी को लेने के लिए जाता है और उसे अपने साथ एयरपोर्ट लेकर आता है। तो वहाँ पर उसकी मुलाकात उसके एक पुराने दोस्त से हो जाती है। तो उसका पुराना दोस्त सेंगजी को उसकी गर्लफ्रेंड समझ लेता है और उससे पूछता है, तुम तो जियांग के साथ थे ना, फिर ये सब क्या है? तो गुआन कहता है, तुम्हें किसने कहा कि जियांग मेरी गर्लफ्रेंड है? तो उसका दोस्त कहता है, मुझे ऐसे ही पता चला। तो दुआन कहता है, किसने बताया मुझे बताओ। तो उसका दोस्त उसे कुछ भी नहीं बताता और अपना पल्ला झाड़कर वहाँ से चला जाता है। तो सेंगजी दुआन से पूछती है, उस दिन जो एयरपोर्ट पर आई थी क्या वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं है? तो दुआन कहता है, तुम्हें लगा वो मेरी गर्लफ्रेंड है? बिल्कुल भी नहीं, मैंने इतने सालों में आज तक किसी को भी डेट नहीं किया और मैंने तो तुमसे प्रॉमिस भी किया था ना, जब भी मेरी कोई गर्लफ्रेंड बनेगी तो मैं सबसे पहले उसे तुमसे मिलवाऊंगा। तो सेंगजी को फाइनली रियलाइज होता है कि उसने दुआन को गलत समझा। आगे सेंगजी हॉस्टल आती है तो उसे दुआन का बिहेवियर बहुत ही अजीब लगता है। तो वो अपनी दोस्त से इस बात को लेकर शेयर करती है। तो उसकी दोस्त कहती है, जैसा तुम बता रही हो मुझे लगता है कि दुआन भी तुम्हें पसंद करता है। तो सेंगजी कहती है, मुझे नहीं लगता कि वो मुझे पसंद करता है, बचपन से आज तक उसने सिर्फ मुझे अपनी बहन ही माना है। तो उसकी दोस्त कहती है, मैं कह रही हूँ ना, उसके बिहेवियर से लगता है कि वो तुम्हें पसंद करता है। तो बेचारी सेंगजी कसम कसम में रहती है कि दुआन उसे सच में पसंद करता है या फिर एक बहन मानता है। दूसरी तरफ दुआन सेंगजी की गलतफहमी दूर करने के लिए अपने बॉस से एक फेवर मांगता है और कहता है, क्या सेंगजी को ये बात बताओगी कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड नहीं हो और आज तक मैंने किसी को भी डेट नहीं किया? तो उसकी बॉस कहती है, आखिरकार तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, कहीं तुम्हारा उस लड़की के साथ चक्कर तो नहीं चल रहा? तो गुआन स्माइल करने लगता है। तो उसकी बॉस कहती है, तुम टेंशन मत लो, मैं उसे बहुत ही अच्छे से समझाऊंगी। आगे गुआन सेंगजी को डिनर पर इनवाइट करता है और उसे अपनी बॉस से मिलवाता है। तो उसकी बॉस सेंगजी को बताती है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड नहीं है, उसकी शादी ऑलरेडी सू से हो चुकी है और दुआन ने अपनी पूरी लाइफ में किसी को भी डेट नहीं किया। तो सेंगजी ये सुनकर बहुत ही खुश होती है कि तभी वहाँ पर दुआन के सारे कलीग्स आ जाते हैं और वो लोग दुआन से पूछने लगते हैं कि ये कौन है। तो दुआन सबके सामने सेंगजी को अपनी बहन नहीं बल्कि अपनी दोस्त कहकर इंट्रोड्यूस करवाता है। तो सेंगजी को ये बात सुनकर बहुत ही बड़ा शौक लगता है, पर उसे ये बात सुनकर अच्छा भी लगता है कि फाइनली दुआन ने उसे अपनी बहन नहीं कहा बल्कि अपनी दोस्त कहा। आगे सेंगजी को वहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा होता है तो दुआन उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। तो सेंगजी दुआन को कहती है, तुमने ये सब कुछ जानबूझकर किया ना? तो दुआन कहता है, हाँ मैंने ये सब कुछ जानबूझकर किया ताकि तुम्हें मेरी बात पर बिलीव हो कि आज तक मैंने किसी को भी डेट नहीं किया। तो सेंगजी कहती है, अगर ये बात मुझे तुम पहले भी बता देते तब भी मैं तुम्हारी बात पर बिलीव कर लेती। तो दुआन कहता है, ओ ऐसा क्या?
आगे दुआन और सेंगजी साथ में मूवी देखने के लिए जाते हैं, लेकिन तभी सेंगजी कुछ गलत खा लेती है जिस वजह से उसे एलर्जी हो जाती है। तो दुआन उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है और उसका ट्रीटमेंट करवाता है।